आज जैसे संखेप रचना ते बिचार्चेप अर्चना के सग्झाने कि जफ सकते हैं सो इस विशे ते विचार चर्चा करन तो पहला असी तो आनू मूल रचना अते संखेप रचना देखो जेक नमूने दिखाऊन दा प्रयास कर दियां और इस विच तुसी देख रहे हो कि एक रचना है अरदास दा असल मंतव दातां मंगनिया नहीं वाहे गुरू ता साधे अंदर दियां जान दा है और इस विच ए मूल रचना है जिस दे विच दस्या गया है कि इस रचना दे अंदाजन शब्द किन्देने और दूसरे पास से तुसी देख रहे हो कि एक सरलेख देता है अरदास दा मंतव और इसे ही मूल रचना दी अठतर के शब्दां दे करीब संखे पर रचना कीती गई है इसे तरह ही साड़कुल एक दूसरी मिसाल है जिस विच अंग्रेजी दे एक लिखारी ने किया है कि रातनू शेती साउँ जान नाल आते सुवेरे तड़के उठन नाल सेहत तानत बुद्धी तिन्ने पर राप्त होंदे है एक मूल रचना है जिदे एक सो उनाठ दे करीब शब्द ने और इस दी अगे संखेप रचना कीती है जिदा स्रलेख दिता गया तड़के उठना शेती साउँ नते तड़के उठन वाले इस संखेप रचना दा एक साड़कुल नमूना है इसे तरह ही अगदी सुवर्तों इंसान कर दे रहन जिस दी परतापी शक्ती कार न ये वी एक मूल रचना है जिस दी संखेप रचना कीती गया और उदा सरलेख की दिता गया अगदी उपजोगी वर्तों इस संताली शब्दां दे वेच्चा है जिस दी संखेप रचना है ते मूल रचना है मूल रचना की है उछ रचना है जिस दी असी संखेप रचना करनी है ते संखेप रचना मूल रचना दा ही एक शोटा संखेप रूप होंदा है और इसनों समझड़ तो पहला असी तो अनूँ दसना चाहांगे के संखेप रचना असल विच अजही रचना हों दिया है जो मूल रचना देही समुच्चे पावनू लिंग वचन कालनू बदले बगैर एक तहाई संखेप जा शोटे रूप विच ब्यान कर दिया असी कह सकते हैं के बवते शवदानू काटी शवदा मेचे ब्यान करना वाला मूल रचना दाही शोटा ते संखेप रूप संखेप रचना ए संखेप रचना इड़ा असान भी नहीं होंदा है के असी बड़ी असानी दिनाल कर सकते हैं इदले ही सबतों पहला जरूरी जड़ा नुक्ता बनदा है ओए के जेड़ी मूल रचना दी ऐसी संखेप रचना करनी है उस मूल रचना नू बार बार पड़या जावे उस दे अर्था नू समझा जावे उस दे विछ केड़े केड़े बेलोडे दोहराओ मिसालना उप मामा आरिया ने उनानु ध्यान विच राकीare उनानु चञे तरा संखलिया जाए कियोंके जिनी देर तक हासी मूल रचना नू समझ ने तिर नी ओनी देर तक इस वीच करीब एक तई हाई हिस्सा होंदा है संखेप रचना मूल रचना तीसरा हिस्सा और तीसरा हिस्सा है तेती शब्द, तेती दा मतलब ए नहीं है कि शब्द तेती होने चाहिए देने संखेप रचना चाहिए, इस दा अर्थ ए है कि अंदाजन तेती दे नेड़े तेड़े दे शब्द होने चाहिए दे है, पैंती भी हो सकते है, एकत्ती भी हो सकते है, पर इनी संखेप ना होवे के मूल रचना दे जड़ी पावने ओही सपस्ट ना हो सकना इसे तरहीं तीसरा नुक्ता की ऐसा खेप रचना दा के बहुते शब्दानी थांते एक शब्द लिख्या जादे और ओदे विच मूल रचना दे ज़ो सारे पैरे नो असी पढ़ दे आ तीसानों देखना चाहिएदा है के किने के शब्दान दा विस्थार है जिसनों असी थोड़े शब्दान विच ब्यान कर सकदे हैं जिमें उस दा आजे तक व्या नहीं होया क्योंके उस दे व्या दी उमर लंग चुकी से ता उदली असी संखेप शब्द की वर्द सकदे हैं ओ शड़ासी चौदान शब्दानों असी तिन शब्दान विच ब्यान कर दता है पाव हो ही ने विचार हो ही ने शब्दान दा वद्द करता है सो संखेप रचना दे विच ए नियम भी बहुत महत्तब होना सो ऐसे तरही संखेप रचना दा अगला नियम की है के लुडिन दे महावरें दी वर्तों करो जिते किते बहुतियां गल्ना दी थांते बहुते शब्दां दी थांते बहुते बिचारां दी थांते आसे मुहावरे दा इस्तेमाल कर सकते हो ये ता उत्थे बहुते शब्दा नी था एक शब्द दा एवी एक एहम नुक्ता बढ़ जन्दा जे में राजन दा ग्यान आपने कर तक सीमत है राजन नु बाहर ली दुनिया दा कोई बहुता ग्यान नहीं है 18 शब्द ने तो इसनु तुसी मुहावरे दा रूप्च के में बियान कर सकते हो के राजन खूदा डड़ू है 5 शब्द ने तो इसे तरहीं मुहावरे दी वर्तों दे नाल नाल असी अखाउत दी वर्तों भी कर सकते हैं और ओ अखाउत टुकमी होनी चाही दी है जिमें मैं ता एई जान दा हां के जेड़ा साचे दे कठन रस्ते ते नेक नियत नाल चलदा रहिंदा है दुनिया उस दी चार चुफ अखाउत की वर्त सकते हैं मैंनू पता है कि सचे मार्ग चल दियां उस्तत करे जहान एदे विच केवल दस शब्द ने सो इस तरीके दिनाल मूल रचना दे शब्दानू असी संखेप रूप्च मुहावरे यां जा अखाउतां दे रूप दे विच भी मुहावरे यां अख शब्दावली है उसनू लिखन दे संखेप रचना विच लोड नहीं होदी उस्ती जगाते असी जानता उस्ती संखेप पाव अर्थ दे सकते हैं जाओ पूरी दी पूरी तुक अलंकार कि शब्दावली मूल रचना दे हिस्से विच्चों जदो से संखेप रचना कर दे है ता उसनू कड सकते हैं जे में एक उदारन तो अन्वसी दिखा रहे हैं रात दी चांदनी रात विच चमकते चंद्रमा नाडों भी ताज महल खूबसूर्त नजरा हुदा है तो इदे लई अलंकार कि शब्दावली दी थांते अर सहीं जे एनी गाल भी केदने हैं ताज मह रचना दे विच जड़े वदू दोहराने मिसालना हन दलीलना हन उजड़े वदू दलीलना हन मिसालना हन दोहरा है उन्वसी कट रख देयां और जवे नफरत परिया बंदा बाउत खतरनाक होंदा है उस तरह होंदा है जवे जड़ी उदारन देती है जैसी नहीं भी लेख दे एनिगल कर देयां नफरत प्रयार बंदा जहरीला होंदा है ता संखेप रचना दे लई ए बहुत लाहेवंद नुकता है इसे तरह ही तुसी जदो मूल रचना पढ़ देयो तो मूल रचना दे विच हू बहू शब्द दित्ते गए होंदे ने उन्ना नू अपने शब्द विच संखेप करके लिखना होंदा है जे में एक उधारन तो अनू दिखा रहे हैं सुना रहे हैं तुसी पढ़ भी सकते हो उन्ना ने किहा असी पढ़े लिखे नहीं हां परन्तु असी हर गलनू चंगी तरह नाल जान दे होए हर तरह दा ग्यान रख दे हैं तो ए हू कि ओ अनपढ़ होन दे बावजूद ग्यान मना हैं तो ए नुक्ता वी हू बहू शब्दान दी थांते उसमों सी अपने शब्दान दे विच संखेप रचना दे विच ब्यान करना होंदा है तो नौवा नियम है के संखेप रचना दा जड़ा पुर्ख है जा हू बहू शब तुसनों आसे बदलना नहीं हुन्दा मन लो कुछ वागत तो नूँ असी दिखा रहे हैं तुसी पढ़ सक देओ उन्हा ने कहा कि ओ पड़े लिखे नहीं है इस विच पुर्ख तीसरा पुर्ख है उन्हा एदी जगाते मैं नहीं आ सकता है उन्हा ती जगाते तू नहीं वचन है, उना ने किहा कि ओपड़े लेखे नहीं हन, हन बहुँआ है यह दी जगात यसी है नहीं कर सकते परंटू तेरी गलनू तेरी हर गलनू चंगी तरह नाल जान दे होए तेरे बारे हर तरह दा ग्यान रख़दे हार जिस्ते तेरे बारे दी गल है उत्थे तेरे दूसरा पुर्ख ही आवेगा उसनों यह सही बदल नी सकते इसे तरह जेमें काल है हन है जे वर्तमान है मूल रचना देविच तांसंखेप रचना देविच भी वर्तमान जी गल होनी है मूल रचना देविच बीते काल दी गल है सी है सन है तांसंखेप रचना देविच भी सी सन बीता होया काल ही आवना है जमें वाक देविच है तूँ एकला सी एकला है ते एकला ही रहेंगा तुझे एक वचन दी गल्ला है एकले दी गल्ला है ते फिर मूल रचना देविच जमें एकला एक का रहे है वचन एक है तां संखेप रचना देविच भी एक वचन उही रहना है जब होना ने किहा कि अन पार होन दे बावजुद तेरे बारे ग्यानवान हन तेरे को नो पहला डर दे सी होन नहीं तू हमेशा एकला रहेंगा सो इस तरीके दे नार इस नुक्ते दे तहत असी मूल रचना नो संखेप कर सकते हैं सो संखेप रचना दे जो उसी करनी हैं तो उस दा एक टुक्वान सरलेख देना होन दा है उसी देख दे हैं कि जदो उसी मूल रचना पढ़ दे हैं जिस विशे दी गल जैदा हो रही होगे जिस विशे द्वाले सारी रचना केंदर तो होवे उससे विशे दे नाल सबंदत ही रचना दा सरलेख होंदा है और जदो से मूल रचना नू पढ़के ते संखेप रचना दे वेचे उस दा सरलेख लिखना होंदा है ते उदली जरूरी की है कि सरलेख विशे दे अनकूल होना चाहीद है रचना दा केंदरी नुकता संखेब रचना दा सरलेख बनदा है और ए सरलेख ही इशारा करदा है रचना दे मुख पावल और आम तोरते रचना दे अरंब दे विच, मूल रचना दे अरंब दे विच, मूल रचना दे अखीर दे विच, जण ज़सी सारी रचना दे पढ़ लेने हैं, बार बार समझ लेने हैं, ते सानु इस गल दी समझ आ जान दी है, कि इस दा सरले की होएगा वालोग खेड़ने महत्ब दी गल हो रही है खेड़ने साठधे मान दियां वस्तमाँ द वकास की महत्ब पूरन अपलब दियां जाझ खेड़ने साठी सरीर द वकास की ड़ायों ऋडरीजा करें तो यदíssी मतलव खेड़ने दा महत्ब दा सुर्लेक आएगा जे गल्ला होंदी है कि खेड़ना एनी तरह दिया होंदी है हाना एनी आई दिया किसमा हाना आग किसमा एस तरी के देना खेड़ी जान दिया है तो ओदा सरलेख आएगा खेड़ना दिया किसमा सो एड़ा संखेप रचना दा सरलेख है एविशेद वाले किंदरत हुंदा है और संखेप रचना दे विच ए सरलेख देना मी जरूरी हुंदा है सो रचना विच्चों ही सरलेख दी तलाश असी करनी हुंदी है मूल रचना नूँ पढ़के सो आव ऐसी एक संखेप रचनादा अभ्याज करके देखिए सो इस विच है ताजमेल चांद दीताना मन मोहक सोज परिया खूबसूरत नजारे वारा चान चाननी राद दीताना अत्यांत सुन्दर नजरां दा सो इस विच अलंग कारक शब्दावली वरती है जिसनों से ही कटनाँगे पार्त विच वखवख राज़ां विच जे में पंजाब, हर्याना, हिमाचल, जम्मू, किश्मीर, राइस्थान, गुजरात, बंगाल, चंडीगड, महाराश्टरा, दिल्ली, उडीसा, सिक्कम, लेलदाक आते पार्त वो बाहर, अमरीका, कैनेडा, फ्रांस, रूस, इंगलेंड, जपान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, न्यूजी लेंड, थाईलेंड, आस्टेलिया, आद वखवख देशां विचों, सैलानी, इस ताजमेल दी खूबसूरती नों देखकर लई, बड़े चार न लम्मा सफर तै करके आऊंदे हैं, इदे विचे राज़ान दी गल कीती है, वखवख देशां दे नाले है, तो ओदली असी एदना दी जगरते सिर्फ असी पार्त दे वखवख राई लेक सकते हैं, जहां वदेश, शब्द, टुक्वां लेक सकते हैं, बाकी जड़ा पाव मूल रचना वड़ा है, उही रख सकते हैं, इसे तरह अगला वाक है, मेरी मां अक्सर मैंनू अपने जहन विचले सच नू पर गटाउंदी होई कैंदी, काउमा काउमे शुरू होके हूब हूश अदने, मैं चांद तारे अमर गे दुनिया दे बेहतरीन अजूबे, ताज म अबद दी प्रवाना कीते बगार, ताज महल नू खूबसूर्थ बनावन वाले, खूबसूर्थ हत्थां दी, खूबसूर्ती नू तेख दी हैं, तो एजड़े हूब हूँ शब्द ने, एक मान दे, एननू असी अपने शब्दां दे विच भी ब्यान कर सकते हैं, तो दे खवी चोड़ना है, और एक सो पच्चियां दा जड़ा पंजियां दा तीजह हिस्सा है, वो साधी संखेप रचना चाउना है, तो इस दी संखेप रचना दा सरलेख की आउदा है, ताज महल दी खूबसूर्थी अते इस दे महिंत काश, और असी ताज महल दी विशे न ताज महल दे विशे नाल सबंदत एड़ी मूल रचना सी पड़ी सी एड़ी संखेप रचना की बन दी है ताज महल बहुत सुन्दर है पार ताते वे देशां विच्छों लोग इस दी खूबसूर्थी नू देख़न ली आउंदे है और पहरे विच्छों देख रहे हो कि एड़ी संखेप रचना कर सकते है असी आस कर देएं कि एड़ी विचार चर्चा सी कीती है तो हानू समझ आगई होएगी कि किसे मूल रचना दी असी संखेप रचना के में कर सकते हैं सु तो अड़ा सब्दा बहुत बहुत तानवाद